हलो दोस्त रराजी गूरूब डी रिजल्ट जारी हो गया है पेप्रों में यानी डेट आ गया है आ टुईटर भी था और ट्वीटर पे लोगों ने बोला हलाकि उसका प्रनाम हो सकता है क्योंकि ट्वीटर पे भूला लेकि result में revise हो रहा है इतना बड़ा क्या revise हो रहा है ये भी एक सोचने वाली बात है जो अगले वीडियो में बात करेंगे result जारी होगा ये तो clear हो गया RRC wise होगा PT या सभी का एक साथ होगा तो देखिए सभी का एक साथ का चंप संभावना बहुत कम होता है क्योंकि एक साथ PT कराने के लिए सभी RRC 16 RRC को एक साथ आना पड़ेगा और सबको अपना ground और staff तयार करना पड़ेगा तो एक साथ कम ही chance होता है सभी का RRC wise होगा कुछी का दो दिन आगे दो दिन पीछे किसी का कुछ है से करकर के तो वेपसाइट ओफिसियल वेपसाइट पर बात करना है कोई ऐसा इधर उधर की बात नहीं करना है देखिए 23-12-2022 और कुछ लोग कलका रहते कि Central Railway वाला नोटीस गड़बड है तो बिलकुल सही था उसमें कुछ correction हो सकता है लेकिन उसका भी नोटीस PT का detail दिया हुआ था 19-1-2023 इयार का नोटीस आया था जिसमें तीन चार तीन से लेके साथ जनवरी 2023 का यह साथ संभव नहीं हो पाए यह डेट एक्स्टेंड होगा उसके बाद आपका ACR का official website पर आपको दिखा था जहां पर नोटीस कुछ लोग फेक बोले थे जबकि original था इसका भी डेट था आपका फर्स्ट वीक और सेकंड वीक लेकिन एडेलवे मनें तराले का जो जारी हुआ था लेटर जो सभी RRB का mission mode था उसमें जनवरी 2023 की बाद थी ओ भी सही था य तो टेलिग्राम पर देखिएगा तो टेलिग्राम पर तो लोगों लगा दिया होगा अब तक जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो यहां तो comment पर comment आते जाрах होगा mission mode का हरा है एतना डीले हो रहा का तो मुझे पता है जब तक वीडियो बनेगा तब 50 साथ लोग ट्विट कर देंगे डाल देंगे यहां पर और ट्विटर वाला तो आप देखे ही है बिल्कुल ओफिजल नोटीस है कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है जिसमें बोला गया है आपका की रिजल्ट जो पब्लीश होगा ओ इतना नहीं होगा चौबीस इगारा नहीं इस से पहले पहले हो जाएगा कुछ लोग कर रहा था कि 20 से पहले रिजल्ट आएगा बीस बाराद दो अजार बाईस से तो देखे यह सब अनुवान रहा गया था जब 7 तारीक और रिजल्ट नहीं आया तो हमें भी 6 तारीक नूज जायता कि 7 से 8 9 के बीच में रिजल्ट आजाएगी और नहीं आया तो अब लग रहा था कि result में कुछ न कुछ घडबड है और घडबड क्या हो सकता है cut up से related हो सकता है कितने लोग को qualify करना है कि cut up पे लेना है कितना qualify वो issue हो सकता है जो अगले वीडियो में बात करेंगे लेकिन यहां पर सबसे बड़ी चीज है कि पीटी का जो आपका फिचकल होगा एफिसेंसी टेस्ट वो जनवरी 2023 और उच से आगे यानि टेंटेटीव सुरुआत होगा लेकिन जो सुरू के थे ना फर्स्ट विक सेकंड विक अब नहीं होने की संभावना है जब रिजल्ट 24 से पहले-पहले कभी भी आएगा तबी माल लिजे कि 20 भी आ जाएगा तो कम से कम कंडिडेट को 20 से 30 दिन तो देना पड़ेगा तो आपका वही सीडूल 10 तारीक से 20 तारीक के बीच में कभी-कभी जनवरी 2023 में आपका सीडूल आ सकता है और हो सकता है लास्ट में भी आए किसी अरार्वी का ग्राउंड खाल जाना है 16 रर्शी में तो किसी जिमें बेकेंसी भी जादा है जिसमें बेकेंसी जादा है वहां पे देर चलेगा कुछ लोग कहते कि जैसे मैंने यार वाला दिखाया था तक कुछ लोग का रहते कि एक ही यार में अलग-अलग डिवीजन में होगा पीटी तो देखिए रहनी जो ट्रेक है वह ख़र कंक्रीट का था किशी भुबड़ा ख्बड़ा था राउंड ज्यादा था किसी का कम था यह सब चीजे नहीं होने के चकर मेंoo पीटी क्या होता है । यह दियान रखिएगा उसके बाद वेपसाइट्टक ज्हुजा गा सारा डेट और आपको ह खुषकब्री भी कर सकते हैं, आपके लिए ये चलेंज भी कर सकते हैं, चलेंज ये है कि आपको अब रजाई से भू şur के टूइट करने से काम नहीं चलेगा, आपको ग्राउंड में उतरना पड़ेगा और ग्रायंड में उतर के दोड़ना पड़ेगा, मैंने कल शुरुवात किया था आज भी आज करीब करीब में 680 मीटर के आसपत दोड़ा थोड़ा हलाकि प्रैक्टिकल अभी नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा कोशिज कर रहा हो कि मैं ऐसा टर दे तक एक लेवल तक पहुचू कम से कम कि कम से कम 5-6 मिनट में 1 किलो मीटर तक दो के लेवल